ऑल आप सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए आज हम लोग जानेंगे use of had. Use of had का प्रयोग हम कहाँ करते हैं और क्यों करते हैं। सबसे पहले जानेंगे यूज ऑफ HAD का प्रयोग। यूज ऑफ HAD का प्रयोग करते हैं पास्ट के लिए, यानी कि भूत के लिए, जो बीत चुका है उसमें हम अपने चीज़ को बताते हैं, उस पर अपना हम रिलेशन बताते हैं कि उसमें अपना अधिकार, पोसेशन बताते हैं कि वो उस, उस पर मेरा अधिकार है। जैसे मैं एक गाय रखता था, मैं एक कार रखता था, यानी कि पास्ट में रखता था, वर्तमान में है या नहीं है उससे मतलब नहीं है, वर्तमान में यानी भविष्य में रहेगा या नहीं रहेगा उससे मतलब नहीं है। पा HAD यानी कि जितना भी सब्जेक्ट है सबके साथ हम प्रायः HAD का ही प्रयोग करते हैं। सब्जेक्ट डज नॉट मैटर, कोई भी सब्जेक्ट हो, हैव और हैज का प्रयोग हम अलग कर सकते हैं, लेकिन HAD का प्रयोग सब्जेक्ट कोई भी हो वह मायने नहीं रखता। HAD का प्रयोग हम सभी सब्जेक्ट के साथ कर सकते हैं, लेकिन यह इसका बशर्ते इसका उपयोग किसके साथ होता है, पास्ट के लिए, जो बीत चुका है, बीत रखता था, रखती थी, रखते थे, जिस था, था का मतलब हम ऐसे भी समझते हैं कि क्या होता है, भूतकाल होता है, पास्ट टेंस होता है। चलिए हम लोग वीडियो के माध्यम से समझते हैं। जैसे सब्जेक्ट कोई भी हो, जैसे सब्जेक्ट में हो सकता है आई हो सकता है, वी हो सकता है, यू हो सकता है, ही हो सकता है, सी हो सकता है, इट हो सकता है, दे हो सकता है, या किसी का नेम हो सकता है, किसी का नेम हो सकता है, कॉमन नेम हो सकता है, कलेक्टिव नेम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। प्राय उसके साथ हमेशा प्रयोग होगा HAD का ही। किसका प्रयोग होगा? HAD का ही। बशर्ते आप वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो को आधा मत छोड़िए, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, कुछ समझ में आएगा ही नहीं, पर वीडियो को आप लास्ट तक वॉच कीजिए। चलिए, आई और वी, यू, ही, सी, कोई भी सब्जेक्ट हो, सब्जेक्ट डज नॉट मैटर, बस उसके साथ आप हमेशा किसका प्रयोग कीजिए, HAD का ही प्रयोग कीजिए। जैसे मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, मैं एक गाय रखता था, मैं एक गाय रखता था, इसका आप सेंटेंस आप बताइए। मैं एक गाय रखता था, सब्जेक्ट डज नॉट मैटर, हमेशा हमेशा HAD का ही प्रयोग कीजिए, बिल्कुल, हम्म, इंग्लिश को समझ जाना है, बिल्कुल। मैं एक गाय रखता था, मैं का हम जानते हैं आई होता है, मैंने क्या बोला, हमेशा HAD का ही प्रयोग करना है, HAD का प्रयोग करना, आई HAD, आई HAD. आप गलती से भी यहाँ हैव नहीं लगा दीजिएगा, हैव या हैज नहीं लगा दीजिएगा, बिल्कुल गलत है, रॉन्ग रॉन्ग। आई के मैं एक गाय रखता था, तो आई HAD अ काउ। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो यहाँ पे वाज वेयर लगा देते हैं, था देखते हैं यहाँ पे लास्ट में देखते हैं था, तो था के समझते हैं वाज वेयर लगेगा, वाज वेयर का प्रयोग होगा, यह बिल्कुल गलत है। हमको रखता था जिसमें हमारा पोसेशन का पता चलता है, पोजेशन का पता चलता है, रिलेशन का पता चलता है कि वह फ्यूचर में हो, फ्यूचर में हो, पास्ट में हो या पास्ट में हो या प्रेजेंट में हो, उससे मतलब नहीं है। उसके साथ हमेशा हैव हैज, अपना अधिकार समझा बताने के लिए उसमें हमेशा हैव हैज और HAD का ही प्रयोग होगा। चलिए, मैं गाय रखता था, आई HAD ए काउ। चलिए, सीता सीता के पास एक कार थी। थी का मतलब ऐसे भी समझते हैं पास्ट टेंस होता है, जो पास्ट में था, भूतकाल पहले था, अब है या नहीं है उससे मतलब नहीं है, फ्यूचर में रहेगा या नहीं रहेगा उससे मतलब नहीं है। सीता के पास एक कार थी, क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। सीता के पास एक कार थी, सीता, सीता है तो क्या लगेंगे, सीता का सीता, सीता, सीता के साथ हमेशा सब्जेक्ट के साथ, सब सब्जेक्ट के साथ हमको HAD का ही प्रयोग करना है। सीता HAD क्या थी, एक कार थी, सीता HAD एक कार। बिल्कुल आएगा समझ में, बस इंग्लिश सबसे आसान है, बिल्कुल आसान है, easy, easy to know, easy to write, easy to speaking. बस आप उस पर ध्यान दीजिए, आपको उसमें पकड़ होनी चाहिए, उसमें आपका मन लगना चाहिए। चलिए मैं एक सेंटेंस देता हूँ, उसको बनाइए आप लोग। आप लोगों के पास एक, एक खिलौना था। चलिए इसका आप लोग बताइए क्या होगा। आप लोगों के पास एक खिलौना था, आप लोगों के पास एक खिलौना था, तो यू तो होगा ही होगा, you subject होगा, यू हमको प्रयोग करना है HAD का, you HAD के पास एक खिलौना था, you HAD a toy. बिल्कुल समझ में आएगा, इंग्लिश समझ में आएगा ही आएगा, बस आप वीडियो को देखते रहिए, इंग्लिश आपका बिल्कुल आसान हो जाएगा। चलिए मैं अगला सेंटेंस देता हूँ। आप लोगों के पास एक खिलौना था, you had a toy, you had a toy. आगे, उसके पास एक, एक साड़ी थी, उसके पास एक साड़ी थी। चलिए इसका आप लोग बताइए जल्दी से, फास्ट कमेंट कीजिए आंसर क्या होगा, तब हम जानेंगे कि आपको, आपने क्या सीखा। आपके पास एक साड़ी थी, आपके पास, उसके पास एक साड़ी थी, उसके पास एक साड़ी थी। साड़ी तो कोई लड़का पहन नहीं सकता है, साड़ी कौन पहनती है, लड़की पहनती है। इसे साफ मालूम चलता है कि उसके पास एक साड़ी थी। उसके का मतलब वो क्या होगा, लड़की, किसी कोई किसी लड़की के पास साड़ी थी। लड़की के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, सी का। किसका प्रयोग करेंगे, सी का। सी प्रयोग किसका करना है, HAD का। She had a sari, she had a sari. बिल्कुल इजी है, HAD का प्रयोग बिल्कुल ईजी है। बस बहुत सारे बच्चे इस बारे में बार बार बोलता है, बहुत सारे बच्चे होते हैं जैसे इसमें रखता है थी, थी का प्रयोग, वाज वेयर का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना, बिल्कुल वो रॉन्ग है, गलत ही गलत है। उसके पास एक साड़ी थी, उसमें जब भी आपको मालूम चले, जब भी आपको मालूम चले कुछ अधिकार का पता चलता है, पोजीशन का पता चलता है कि वह मेरा है, तो हमेशा वहाँ HAD का प्रयोग करें। और वो बशर्ते कि वह पास्ट टेंस में होना चाहिए, पास्ट में होना चाहिए। अगर प्रेजेंट में है, है हो, है हो, हो हो, हूँ हो, तब क्या किसका प्रयोग करें, हैव और हैज़ का प्रयोग करें। और HAD का प्रयोग करें पास्ट टेंस के लिए, और हैव और हैज़ का प्रयोग करें प्रेजेंट टेंस के लिए, वर्तमान में दिखाने के लिए। धन्यवाद।